हे गाइस, देखो ये शॉर्ट वीडियो रहेगा और मिक्स वीडियो रहेगा, मतलब इसमें बहुत सारे स्टॉक्स के बारे में आपको बताए जाएंगे जो बहुत सारे लोगों ने पूछने की कोशिश की है, या तो परफेक्ट व्यू ऑफ मार्केट में या तो हाई क्वालिटी में, दोनों में जो है लोगों ने कमेंट बॉक्स में पूछने की कोशिश किया। तो सबसे पहला स्टॉक जो है Affle India. Affle India में लोग पूछ रहे हैं कि भाई ये स्टॉक तो दिन पर दिन गिरता ही जा रहा, चाहे बाजार भाग रहा हो तो भी गिरावट, नहीं तो बाजार अगर गिर रहा हो तो भी गिरावट, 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 मतलब चारों तरफ से केवल गिरावट ही देखने को मिल रही है। आज मार्केट गिरा फिर भी लगभग दो परसेंट के आसपास आपको गिरावट देखने को मिला है। तो मतलब ऐसे स्टॉक्स में क्या करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए या फिर बेच के निकल जाना चाहिए या फिर नीचे वाले लेवल पर खरीदना चाहिए। तो देखो मैं आपको बोलूँगा कि ऐसे स्टॉक्स में बेचना तो बिल्कुल नहीं चाहिए, सेल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। और होल्ड की बात करूं तो होल्ड ही करना चाहिए, और बाय की बात करूं तो बाय ऑन डीप ही करना चाहिए, क्योंकि भाई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के लिए ये कंपनी काम कर रही है। और बिल्कुल मैं आपको बोलूँगा डेटा नाम की कोई चीज़ नहीं है, कंपनी भी काफ़ी अच्छा है, बहुत सारे छोटे-छोटे कंपनियों को भी अक्वायर किया है और लगभग रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा ही है। ऐसा नहीं है कि भाई रिजल्ट अच्छा नहीं है, Affle India का रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है ये कंपनी। लेकिन भाई इस बार क्या हुआ कि कंपनी ने अपने जो स्टेक हैं, स्टेक को जो है लगभग फॉरेन इन्वेस्टर को दिया और उनको देने के बाद जो पैसा लिया है और लेने के बाद इन्होंने कंपनी को अक्वायर किया। देखो कंपनी ने लगभग, उम, एनुअल रिपोर्ट में साफ-साफ बताया गया था, भाई देखो मुझे पैसे लेने की ज़रूरत नहीं है और मुझे पैसे की ज़रूरत भी नहीं है, लेकिन हाँ अगर मैं किसी कंपनी को अक्वायर कर रहा हूँ तो भाई पैसे तो चाहिए ना, क्योंकि वो फ्री में तो कंपनी देगा ही नहीं, है कि नहीं। तो वही चीज़ें मैं आपको बोलूँगा, Affle India को बेचने की कोशिश ना करें, कंपनी बहुत अच्छा है, लेकिन फिर भी अगर मैं आपको बोलूँ तो नीचे लेवल से कई गुना ज़्यादा ये जो है करेक्ट हो चुका, छः हज़ार तीन सौ रुपये तक ये स्टॉक गया था और अभी लगभग जो है तीस परसेंट से डाउन है ये स्टॉक, तीस परसेंट से भी ज़्यादा ये डाउन है, लगभग थर्टी थ्री परसेंट। तो देखो मैं आपको बोलूँगा कि लगभग स्टॉक जो है थर्टी परसेंट करेक्ट हो गया। अब मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा होना चाहिए, मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा होना चाहिए। हालांकि बहुत सारे एक्सपर्ट का ये भी मानना है कि टारगेट इसका जो है सेवन थाउजेंड है, सेवन थाउजेंड है। और याद रखो ये स्टॉक जब चलता है ना तो मुझे लगता है कि एक हफ्ते या एक महीने में ही सारा प्रॉफिट आपको एक बार निकाल के दे देता है। तो मतलब मेरे हिसाब से तो बेचना नहीं चाहिए, बिल्कुल नहीं बेचना चाहिए। गिरावट है फिर भी मैं आपको बोलूँगा आंख बंद करके याद रखो ये स्टॉक अगर आपको नहीं याद आ रही है तो मैं एक बार हिस्ट्री बता देता हूँ। देखो आजकल के डेट में अगर आप कहीं पर भी जाते हो कॉलेज में, स्कूल में, तो ज़रूर वहाँ पर हिस्ट्री पढ़ाया जाता है, बताया जाता है, समझाया जाता है और वहाँ से नॉलेज निकाल के दिया जाता है। दिया जाता है कि नहीं दिया जाता है? हिस्ट्री के बारे में बताया नहीं जाता कि हमारे महान व्यक्तियों ने ये किया है, हमारे महान जवानों ने ये कर दिखाया है देश को बचाने के लिए, बताया जाए कि नहीं? सेम चीज़ यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ आंख बंद करके कि जब Affle India लगभग जो है लगभग टू थाउजेंड को टच करने वाला था, उसके बाद ये जो स्टॉक है लगभग जब मार्केट गिरना स्टार्ट किया तो लगभग एट से नाइन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आ चुका था, एट हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आ चुका था। सोचो इतनी बड़ी गिरावट होने के बाद भी एट हंड्रेड पे मैंने लोगों को यही बोला कि भाई डर क्यों रहे हो, खरीदो ना, और कुछ टेंशन है आपको, बस खरीदो और कुछ नहीं। और फिर एट हंड्रेड रुपीज़ से ये स्टॉक लगभग देख सकते हैं छः हज़ार तीन सौ रुपये तक गया और अभी फिर आपको दूसरी बार गिरावट देखने को मिली। लेकिन दूसरी बार भी मैं यही बोलूँगा कि बस बाय ऑन डीप, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पर ऐसे स्टॉक्स में। के बाद लोग पूछ रहे हैं भाई तेजस नेटवर्क में तो सर्किट ही लग गया यहाँ पर, या गिरावट भी देखने को मिल रहा है, तो ऑफकोर्स इसमें तो देखना ही था।
क्योंकि जो अपर सर्किट देखने को मिला है, आपको ये पता होना चाहिए जो स्टॉक सर्किट से ऊपर जाता है वो स्टॉक सर्किट से नीचे भी आता है। तो सेम चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिला और कोई बड़ी बात नहीं है, आराम से स्टॉक नीचे को आने दो, आने दो, आने दो, और अच्छी चीज़ है। लेकिन बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि भाई मैंने ये स्टॉक को तो ऊपर में खरीद लिया, अब मुझे भाई गिरावट देखने को मिल रही है, मुझे क्या करना चाहिए? तो देखो मैं आपको बोलूँगा, हाँ ये तो मानना पड़ेगा कि आपने हाई पे खरीदा है, लेकिन ये भी मानना पड़ेगा कि आपने अच्छे स्टॉक्स में निवेश किया है। अगर आप ये नहीं मानना चाहते तो आपकी मर्जी है। ये लगभग मैं आपको बोलूँगा स्टॉक का फ्यूचर बहुत ज़्यादा ब्राइट है। टाटा ने पूरे स्टॉक, पूरे कंपनी को खरीद लिया, आप इस तरीके से बोल सकते हैं। और ऐसे कंपनी में लगभग जो है बड़े बड़े निवेशक का भी हाथ देखने को मिल रहा है। हालांकि मैंने भी इस स्टॉक को बहुत नीचे लेवल पर खरीद रखा, अगर आप चाहो तो मैं अभी भी दिखा सकता हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन मुझे तो हंड्रेड परसेंट के आसपास का प्रॉफिट देखने को मिला, मतलब पैसा डबल। लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूँगा अगर मुझे लॉस भी देखने को मिलेगा इन केस तो मैं नहीं बेचने वाला। कंपनी बहुत अच्छा है, लगभग फाइव जी के लिए कंपनी बहुत तेज़ी से काम कर रही है। और याद रखो ये सब फ्यूचर के स्टॉक हैं। अगर आप ऐसे स्टॉक्स में दो साल, तीन साल या पाँच साल देते हो तो मुझे नहीं लगता कि ये स्टॉक लगभग जो तीन सौ रुपये का है ये तीन हज़ार भी हो जाए तो कम है। तो मैं आपको बिल्कुल नहीं बोलूँगा बेचने के लिए। ये गिरावट तो देखने को पक्का मिलेगा क्योंकि सर्किट की वजह से सर्किट है और कुछ भी नहीं है। अब जहाँ तक बात रहती है रूट मोबाइल और रूट मोबाइल हो गए, हैप्पीएस्ट माइंड हो गए, तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ ये स्टॉक्स ने काफ़ी अच्छा रिटर्न दे रखे हैं। तो बहुत सारे लोगों ने क्या किया है, जो बड़े बड़े, जैसे आप देखोगे सिंगापुर, गवर्नमेंट ऑफ सिंगापुर जाके देखोगे, जो सिंगापुर का गवर्नमेंट है का जो पोर्टफोलियो है वहाँ पर जाके देखोगे तो उन्होंने भारी मात्रा में हैप्पीएस्ट माइंड को बेचा है, भारी मात्रा में बेचा है। अब भाई उन्होंने क्यों बेचा है? हाई पे, हाई पे मतलब बेचा गया। क्यों बेचा है? उन्होंने प्रॉफिट बुक किया, सिंपल है, सिंपल है, उन्होंने प्रॉफिट बुक किया। सेम रूट मोबाइल में भी बहुत सारे लोगों ने प्रॉफिट बुक किया और कुछ भी नहीं है। तो प्रॉफिट बुक करने के कारण थोड़ा बहुत गिर रहा है। बाकी मैं आपको बोलूँगा ये सारी चीज़ों को अवॉइड करें, स्टॉक्स बेस्ट है। और जहाँ तक बात रही petronet LNG की, तो इसका तो टारगेट कुछ ज़्यादा ही हाई पे है भाई। ये लगभग ये जो स्टॉक है लगभग तीन सौ पंद्रह रुपये के आसपास जाते हुए नजर आएगा। और तीन सौ पंद्रह रुपये का मतलब आप समझ रहे हो, मतलब इसका all time high, life time high ये सभी तोड़ देगा। और ये कंपनी बहुत मजबूत है, यहाँ पर लगभग पचास परसेंट से ज़्यादा हिस्सेदारी फॉरेन वालों ने खरीद रखा है भाई। प्रमोटर से ज़्यादा हिस्सेदारी तो उनके पास है। अगर प्रमोटर्स ने थोड़ी बहुत हिस्सेदारी बढ़ाई तो पब्लिक को कुछ माल मिलेगा ही नहीं, और जब पब्लिक को माल नहीं मिलेगा तो फिर कंपनी स्टॉक मार्केट में क्यों है भाई? तो नाम का यहाँ पर दिया गया है, कंपनी petronet LNG बहुत अच्छी है और लॉन्ग टर्म में ये स्टॉक्स ने अभी भी आपको रिटर्न दिया और अभी भी आपको निकाल के देगा। तो ये सारे स्टॉक्स को आपको होल्ड करना है। बीच बीच में कभी कभी पैनिक क्रिएट होते हुए नज़र आता है, जब माहौल अपना, जब मार्केट अपना माहौल बदलता है तब। फिर भी मैं आपको बोलूँगा भाई मैं तो लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करता हूँ, अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए हैं तो आपको कहीं पर भी नुकसान देखने को मिल सकता है। तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी एक बार पूछ लें और ख़ुद का भी एक बार रिसर्च कर ले तो ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप अपने डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो। नंबर वन स्टॉक ब्रोकरेज आपको देखने को मिलता है। मेरे हिसाब से आपको डीमेट अकाउंट वहाँ ओपन करना चाहिए जहाँ पर आपको सब कुछ देखने को मिले। जैसे एंजल में N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। और जो चार्जेस वगैरह होता है भाई डीमेट अकाउंट तो bilkul free है, डिलीवरी चार्जेस फ्री है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह देखने को मिलता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दिया गया है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है।